नमस्कार, Bharat Manthan TV देख रहे हैं आप, मैं रॉकी कुमार। अभी मैं राजापट्टी में हूं और राजापट्टी में राजापट्टी कोठी में हूं। राजापट्टी में Atal T twenty cricket tournament हो रहा है और, और हमारे साथ ये जितने युवा दिख रहे हैं ये बताएंगे कि क्यों हो रहा है, क्या मोटिव है कराने का और क्या क्या। सबसे पहले स्वागत है Bharat Manthan TV में।
आपका भी स्वागत है, आपके चैनल के सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है।
भैया, ये क्यों हो रहा है मैच, मतलब अचानक इस टाइम पे राजापट्टी में?
इसलिए हो रहा है, नौजवान लोग यहाँ के बहुत मतलब ऊर्जावान नौजवान हैं और सब लोग का कोशिश था कि हर जगह टूर्नामेंट हो रहा है तो हम लोग के राजापट्टी में भी टूर्नामेंट हो, अच्छा हो। हमारे युवराज सुधीर भैया का भी इसमें था कि नहीं एगो राजापट्टी में टूर्नामेंट हो, वो भी आ रहे हैं फाइनल के दिन एक तारीख को भव्य एकदम यहाँ प्रोग्राम होगा, वो आ रहे हैं। और सभी नौजवान एकदम इसमें एकजुट होके पूरे राजापट्टी, हमीदपुर, सनवलिया सब गांव के नौजवान मिल के टूर्नामेंट करा रहे हैं। और बहुत अच्छा से बहुत बाहर बाहर का टीम इसमें आ रहा है, मुजफ्फरपुर, सिवान, बेतिया, आपको थी छपरा, मोतिहारी, गोपालगंज, हर जगह का टीम आ रहा है। बहुत माने बड़ा टूर्नामेंट हो रहा है, जिला स्तरीय टूर्नामेंट हो रहा है।
मैं आपसे चाहूँगा कि कब ये टूर्नामेंट चालू होने वाला है, डेट बताइए कि जनता आ सके, जो स्टूडेंट है, जो युवा है वो आ सके।
देखिए, इस टूर्नामेंट का आयोजन कल से आयोजन हो रहा है। कल उद्घाटन मैच रखा गया है। कल का कल तेईस तारीख का उद्घाटन डेट मैच तेईस फरवरी, जिसमें कि आपका मसरक टीम है और मदारपुर में उद्घाटन मैच का आयोजन किया गया है, जिसमें हमारे मुख्य अतिथि माननीय मिथिलेश तिवारी जी आएंगे।
कल डेट? तेईस फरवरी। जी। अच्छा अच्छा, तो लोकल भी टीम है यहाँ पे?
लोकल टीम भी है दिघवा दुली है।
दिखवा तो बोले, मतलब राजापट्टी का कोई टीम नहीं है ना?
राजापट्टी का भी है।
राजापट्टी का भी टीम है।
हाँ।
तो लोकल टीम रखने के पीछे क्या मोटिव था आप लोगों का?
मोटिव यही है कि
लोकल में झगड़ा नहीं ना होने लगेगा, पक्षपात नहीं ना होगा?
कभी नहीं, एकदम निष्पक्ष खेल होगा यहाँ पे, बिल्कुल निष्पक्ष होगा।
हम्म, निष्पक्ष होगा ना?
और लड़कों लोग इतना मेहनत किए थे और टीम काफ़ी अच्छी है राजापट्टी कोठी की, तो सभी लोग का मोटिव था कि भाई ये इतना बड़ा टूर्नामेंट हो रहा है लोग तो हम लोग भी इसमें भाग लें, टीम भी अच्छी है, तो यही है कि अच्छा हो, सब कुछ अच्छा से हो जाए।
जी।
कल इसका उद्घाटन मुकाबला है मदारपुर और मसरक के बीच।
अच्छा अच्छा,
हाँ, मुकाबला साढ़े बारह बजे से खेला जाएगा।
तेईस फरवरी को मुकाबला कल खेला जाएगा राजापट्टी में। तब आप बताइए क्या कहना चाहिएगा इस पे?
सबसे पहले मैं तो ये बोलना चाहूँगा कि इस टूर्ना इस टूर्नामेंट के आयोजन में जितने भी हमारे सहपाठी हैं, हमारे आयोजनकर्ता के जितने भी सदस्य हैं, सब लोग अपना ऊर्जा लगाए हुए हैं, अच्छा मेहनत किए हुए हैं।
जी।
इस टूर्नामेंट को इस सुदूर इलाके में इस टूर्नामेंट को काफ़ी भव्य तरीका से कराने में उन लोगों का बहुत बड़ा योगदान है। और इस टूर्नामेंट के लिए एक आपसी सौहार्द जो होता है, खेल में आपसी सौहार्द, इससे हम लोग मैसेज देना चाहते हैं कि इस हमीदपुर में सुदूर जो कि इलाका है, राजापट्टी बैकुंठपुर प्रखंड का पूर्वी क्षेत्र में आता है,
जी जी।
सिंगर है ना वो ना।
इसमें बहुत सारे टीम आएँगे, बहुत सारे लोग आएँगे, तो सब लोग अपना आपसी सौहार्द रखें, सब मिलजुल के रहें। खेल तो यही परिचय देता है। इसके लिए हम लोग तत्पर हैं और अटल टी ट्वेंटी टूर्नामेंट का बस यही मोटिव है कि आपसी सौहार्द, आपसी भाईचारा बना रहे, हर टीम आए, खेले, एक दूसरे से मिले, परिचित रहें और यहाँ के युवाओं का खेल के प्रति जो जागरूकता है उसमें और उन लोगों का सहयोग मिले, इसके लिए टूर्नामेंट हो रहा है।
राजापट्टी में जो टूर्नामेंट हो रहा है, हम चाहेंगे कि आप बताइए कौन कौन चीफ गेस्ट आ रहा है, चीफ गेस्ट में कौन है?
चीफ गेस्ट में हमारे यहाँ यहाँ के पूर्व प्रदेश महामंत्री वर्तमान में और यहाँ के पूर्व विधायक श्री मिथिलेश तिवारी जी आ रहे हैं और युवराज सुधीर सिंह भैया, उसके बाद मुकेश पांडे और और उनके साथ और भी सारे नेता लोग आ रहे हैं।
जी। चीफ गेस्ट के रूप में बैकुंठपुर के पूर्व विधायक मिथिलेश तिवारी, युवराज सुधीर सिंह और भी तमाम बड़े बड़े लोग आएंगे। और कुछ कहना चाहेंगे आप लोग?
कहना क्या है, यही चाहेंगे कि जितने भी नौजवान देख रहे हैं आएँ, काफ़ी अच्छा मैच होगा, काफ़ी बड़े बड़े प्लेयर यहाँ पे आके खेलेंगे, उनसे कुछ सीखने का उनको ज़रूर मौका मिलेगा।
क्या कहना चाहिएगा इस पे?
हम कहना चाहेंगे यहाँ पे मैच होगा, बहुत तगड़ा मैच होगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
मशरख और कल कहाँ का है, मदारपुर का, उसमें भी आपको लोगों को दिखा दिया जाएगा जो मैच कैसे होता है।
हम्म, अच्छा, अच्छा।
अभी तक जो एरिया में मैच नहीं हुआ होगा वैसा यहाँ पे मैच होगा।
हम्म, पक्षपात नहीं ना करिएगा आप, हैं?
कोई पक्षपात नहीं होगा, कोई पक्षपात नहीं होगा। यहाँ का टीम नहीं है कि पक्षपात होगा, दूसरे दूसरे जगह का ही खिलाड़ी रहेंगे, इसीलिए।
हाँ, दूसरे जगह खिलाड़ी रहेंगे। पिच के बारे में बताइए, थोड़ा युवाओं को दिखाइए, पिच के बारे में बताइए क्या है पिच को।
ये पिच का दिशा है पूरब और पश्चिम, रोड एंड है और इधर नहर एंड है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो नहर एंड से जो पिच है उधर से बॉलरों को काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी, चूँकि पिच उस प्रकार से बनाया गया है।
हम्म,
लेकिन जो रोड एंड है इधर बैट्समैन के लिए एकदम सपाट पाटा पिच बना हुआ है और बाउंड्री भी अगर देखा जाए तो कोई खास बड़ा नहीं है, लेकिन जितना में भी है तो इधर से रोड एंड से रन बनेंगे और नहर एंड से बॉलर को मदद मिलेगा। तो इस ये कॉम्बिनेशन हम लोग बनाए हैं कि दोनों लोगों के लिए फ़ायदा है, बॉलर के लिए भी हो, बैट्समैन के लिए भी हो। और पिच काफ़ी अभी पिच में नमी है तो बॉलर को काफ़ी मदद मिलेगी।
युवाओं से और स्टूडेंट से निवेदन है कि आप राजापट्टी कोठी के बैंक, जो ग्रामीण बैंक नया वाला है, उस रोड में आके आप कल 23 फरवरी से यहाँ का मैच का आनंद ले सकते हैं और ज़रूर आइए, हमारा यही निवेदन है, समस्त जनता का भी यही निवेदन है, आप ज़रूर आइए। क्या कह रहे हैं कुछ?
एक मार्च को फाइनल है।
1 मार्च को फाइनल भी है, तो 1 मार्च को फाइनल, ठीक है, 1 मार्च को फाइनल है, 1 मार्च को मुख्य अतिथि में युवराज सुधीर सिंह भी आएंगे, तो 1 मार्च को भी आना ना भूलें, लेकिन 23 फरवरी से अपना उपस्थिति जरूर दर्ज कराएं।
सुधीर सिंह आएंगे।
आएंगे अभी बहुत लोग,
बहुत बहुत गण्यमान्य लोग
जी जी
बहुत गणमान्य लोग आएंगे यहाँ पे। ऐसा नहीं है कोई पार्टी का मंच नहीं है, यहाँ सभी लोग हम लोग के लिए
जी जी जी
पूर्व विधायक मंजीत सिंह
बराबर है।
जो भी हम लोग करीबी
भी आएंगे।
हमारे पूर्व विधायक मंजीत बाबू भी आएंगे एक दिन, सबको अलग अलग दिन टाइम दिए हम लोग।
है लोकल
जी।
बैकुंठपुर के थाना प्रभारी भी
हम्म, हम्म।
थाना पर।
बैकुंठपुर के थाना प्रभारी भी आएंगे, बैकुंठपुर के बीडीओ साहब और सीओ साहब से भी मिलके उनको न्योता दिया गया है। वो लोग भी आश्वासन दिया कि हम आपके टूर्नामेंट में आएंगे और टूर्नामेंट का सफल आयोजन करवाएंगे।